गुद मारिंग चिल्डरन, पक्षा पांच, गुजराती के विशाई में हम मेल रहे हैं, और आपके विशाई का नाम है गुजराती, पार्ट पांच, ठंडक, बोखो अने बिल्ली स्वाध्याई पोथी मां, अगरना पिरियड मां आपने पेद नंबर 72 सुधी जोई गया हाता, आगे के पिरियड में हम पेद नंबर 72 तक सिख गये थे, आज हम पेद नंबर 73 से शुरू करेंगे तक पेद नंबर 73, बोखो मगर, एक पोएम दी हुई है, लाइक स्टोरी जैसा, बोखो मगर, मगर को तो आप जानते हैं, बोखो, बोखो किसे बुलते हैं, जिसके मुह में दात न हो, उसे बोखो ऐसा बुलते हैं, चलिए, बिल्ली और मगर की पोएम देखेंगे हम एक बिलाडी, जाडी, पाडी, एतो पहरे जिन्स, देखिए, अब बिल्ली भी मॉडन हो गई, क्या पहन रही है, जिन्स उसे दो छोटे-छोटे बच्चे थे, एक था ब्लेक और एक था वाइट और दुनों ट्वीन्स थे रोज सवारे तड़ाव कांठे बद्धा फरवा जाए, लुच्चा मगर भाई ना मोमा पाणी आवी जाए वो रोज सुब़ तालाब के किनारे सैर करने निकलते थे, और वो जो मगर था तालाब में वो बहुत लुच्चा था बिल्ली को देखकर उसे मुह में पानी आ रहा था, और बच्चे को भी देखकर माम पानी आ रहा था मिठ्टू मिठ्टू स्माइल आपी एसव ने लल्चावे सबके सामने वो स्वीट सा स्माइल करकर उसे लल्चाता था कि अगर वो पास आये तो मैं जट से उसे खा जाओ बच्चा ने पन खबर हती के बिल्ली एने भावे, लेकिन बच्चे ज़्यादा होश्यार थे, उसे भी पता था कि मगर को बिल्ली बहुत पसंद है, वो खा जाता है इसलिए उसके पास नहीं जाते थे यह बिल्ली बहुत मौडन थी, यह मौडन बिल्ली को देखकर मगर का चीत भी चकर खा गया कि यह कैसे बिल्ली है कि उसे तालाब का पानी देखकर पानी में देखकर भी चकर नहीं आ रहे कि अगर वो चक्कर आये और पानी में गिर जाये तो मैं उसे जट से पकड़ कर खा लूँ आगे देखिए एक दिवस्तो बिल्ली बाई ये मनमा वाडी गांट कदी भुले नहीं एवो शिकू मगर बाई ने पाठ बिल्ली को पता था कि ये मगर हर रोज फिराक में रहता है कि कब हम नस्दिक जाये पानी में गिर जाये और वो हमें खा जाये उसने सोचा मन में तै किया कि आज तो इस मगर को ऐसा पाठ ऐसा सबक सिखाऊंगी कि वो जिन्दगी भर कभी नहीं भुलेगा कपडानी एक जाडी बिल्ली बिल्ली बाई लई आविया सरस्मजानी साडी उपर गोगल्स पन पहरा आविया क्या किया बिल्ली ने कपड में से यानि की कपडे में से बनी हुई एक जाडी मोटी तगडी बिल्ली लेकर आये वो नकली और उस नकली बिल्ली को उसने साड़ी पहनाई, गोगल्स भी पहनाया तड़ाव पाड़े लई जैए एने तर्ती मुखी दी जटपट लगावी छलांग मगर भाई ये बिल्ली जड़पी ली दी उसने तालाब के किनारी जाकर उस कपड़े की बिल्ली को तालाब में तेरने के लिए छोड़ दिया मगर भाई ने जैसे ही देखा वो जट से छलांग लगा कर आ गया और बिल्ली को मुह में जड़प लिया कपड़ानी बिल्ली मा पत्थर संताड याता साथ तड़ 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 तड़ाव मातों बदाज खिजवे आवियो मगर बोखो अब सभी मगर को चिड़ाने लगे कि मगर दात के बीना बोखा हो गया आगे देखेए पेड नमबर 75 अब यहाँ पर वादचीत ऐसा दिया हुआ है उस वादचीत के प्रश्णों के उत्तर आपको नौट्बुक में या कही पर भी लिखने की जरूरत नहीं है उसे सिर्फ आपको ओरली यानि की मोखिक प्रश्णों के उत्तर देना आपको सिखना ह उसके बाद देखेए वाक्य उपर थी काविय पंक्ती शोधू यहाँ पर एक सेंटेंस दिया हुआ है उसका सही उत्तर कौन सा है वो हमें डूंडना है और उसके आगे सही का निशान लगाईगे चलिए आगे देखेए सबसे पहला है एना बे ना नकड़ा बच्चा ब्लैक एंड वाइट ट्विन्स इसका क्या आर्थ होगा तो यह क बिल्ली ने काड़ू अने सफेद एवा बे जुडिया बच्चा हता है उसके बाद सेकंड मौर्डन बिल्ली जोई मगरनू चित चड़े चक्रावे तो उसका सही आंसर क्या होगा मौर्डन बिल्ली जोई मगरनू चित चड़े चक्रावे यानि कि क नवा जमनानी बिल्ली जोई मगरना मन्मा केटलाई विचारो आविया थर्ड कपड़ानी एक जाडी बिल्ली बिल्ली बाई लई आविया मतलब कपड़ानी बिल्ली कपड़ानी एक चाड़ी बिलाडी बनाविने लई आवी, ओ चौधा, बिल्ली बहेन मगर भाईनो हिसाब थाई गयो चोखो यानि कि बिलाडी अने मगर नो गंदो थाई गयेलो हिसाब चोखो थाई गयो मगर अने बिलाडी ना पैसानो हिसाब पुरो थाई गयो के नवी बिलाडिये जुनी बिलाडिनो बदलो लई लिदो तो अ मगर बिलाडि अने मगरनो गंदो थाई गये लो हिसाब चोको थाई गयो चालो त्यार पची जुओ प्रश्ण ना जवाब कहो इस प्रश्णों के जवाब आपको अपने गुजरातिकी नाटबुक में लिखना है सबसे पहला है बिलाडिने शुँ पहरवू गमतु हतु तो बिलाडिने जीन्स पहरवू गमतु हतु बिल्लीना बच्चाने लल्चाववा मगरभाई शुँ करता हता बिल्लीना बच्चाने लल्चाववा मगरभाई मिठु मिठु स्माईल आपता हता त्रीजु मगरभाईना मोमा पाणी केम आउतु हतु मगरने बिल्ली बव भावे तेथी बिल्लीने जोईने तेना मोमा पाणी आउतु हतु चोथा प्रश्न, मगर ने बोखो केम कहे छे? कारण के बिलाडी ए नकली बिलाडी बनावी, मगर ना बधा दात पाडी ना ख्या, तेथी मगर ने बोखो कहे छे. 5. बिलाडीने चक्कर नथी आउता तेनी मगरने नवाई केम लागी करण के आ बिलाडी मोडन हती ते मगरनी चाल समत्ती हती तेथी बिलाडीने चक्कर नथा आउता अने मगरने नवाई लागती हती चट्टू, मगर भाई ये पाठ बनावा बिलाडी ने शू कर्यू तो मगर भाई ने पाठ बनावा बिलाडी ये कपड़ा नी एक जाडी बिलाडी बनावी अने तेमा सात पत्थर संताध्या तियार पसी चुओ, बिलाडीने लागू परतू होई तियारे म्याव बोलो औने मगरभाई ने लागू परतू होई तो वाव बोलो मतलब, जो sentence बिल्लीको अगर लागू परता हो तो म्याव और मगरको हो तो वाव सबसे पहला, एना बे काडा अने सफेद बच्चा केवा सुन्दर छे, तो ये किसे लागुब होता है, बिल्ली को, तो हम म्याओ ऐसा लिखेंगे, बोलेंगे, अरे आने उखावतों केवी मजा आवे, मगर तो वाओ, हुशु करू के जेथी आना दात तुटी जाए, बिल्ली तो म्याओ, ओ मा, अमारा दात तुटी गया, माने तो बव दुख्यू, मगर तो वाओ, लाओ एने गोगल्स पहरावू, बिल्ली बेन, तो म्याओ, आतो जो मारा थी जराई डरती न थी, वाओ, चालो, उसके बाद देखिए, तमें नाना हता त्यारनों और अत्यारनों फो लगाना है, और फिर नीचे वादचीत का जो क्वेश्चन है, वो आपको ओरली यानिकी मोखिक उसकी चर्चा करनी है, आगे देखिए पेद नंबर 77, तमारा विशे लखो, यहाँ पर आपको अपने बारे में लिखना है, मारा घरनों नाम खाली जग्या हतु, अत्यारे मा नाम खाली जग्या छे, मने खाली जग्या खाली जग्या भावतु हतु, मने खाली जग्या बीक लागती हती, मने खाली जग्या वारता गमती हती, पहला खाली जग्या मारे बनवु हतु, अनि हवे बाजुना बोक्स में, मतलब बाजु वाले बोक्स में लिखना है, अत्य अत्यारे मारू नाम खाली जग्या छे, हवे मने खाली जग्या भावे छे, अत्यारे मने खाली जग्या भीक लागे छे, हवे मने खाली जग्या वार्ता गोमे छे, अन्ये मारे खाली जग्या खाली जग्या खाली जग्या यलेके मारे हवे खाली जग्या बनवू छे, तो इस तरह से आपको लिखना है उसके बाद देखिए जराहस ये दैरिय आँ वर्षनू एक केलेंडर आप जो ने दुकानदार ने पुछा के हूँ आपू तो दैरिय ने कहा घणी बती रज्याओ वाडू मतलब केलेंडर में तो फिक्स ही होता है रज्या का दिन चुट्टी का दिन फिक्स होता है लेकिन दैरिय को स्कूल जाना पसंद नहीं था तो उसे बहुत बजी चुट्टी चाहिएगी इसलिए उसने बहुत जिसमें चुट्टी हो ऐसा केलेंडर दीजी ऐसा दुकानदार को बोला उसके बाद शब्द पोट्ली मां शब्द भरो तो लगभक सरखा यहाँ पर जो डार्क अक्षर में डार्क कलर में लिखे हुए हैं वो शब्द आपको उपर शब्द पोट्ली में लिखना है इस तरह यह सभी डार्क अक्षरो वाले शब्द आपको उपर लिखना है और यहाँ पर उसका सिमिलर वर्ड दिया हुआ है वो आपको पढ़ कर समझना है बाड यानि नानो बाडक तहुको एक प्रकार नो मदूर अवाज हर्खाता यानि खुश्थता तदन यानि एक दम लोंदो यानि पलडेला कागल नो डूचो कागल जूपकर पानी में भीग जाए तो कैसा ऐसे डूचा जैसा हो जाता है वो पवन वाई यानि की पवन आवे तो इस तरह आपको यहाँ पर जो शब्द है वो पढ़ना है याद रखना है और डार्क अक्षरों वाले शब्द यहाँ पर उपर पोटली में लिखना है